नमस्कार, tanu veg kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम मैंगो रबड़ी बनाने की एक रेसिपी शेयर कर रहे हैं जिसको बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो आइए इसकी रेसिपी शेयर करते हैं। इसके लिए हमने लिए हैं बादामी आम, जो अधिकतर मैंगो शेक बनाने के काम आते हैं। इसके अंदर गूदा ज़्यादा होता है। इस आम को धोकर पोंछकर हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसका छिलका अलग कर देंगे। बादामी आम में रेशे भी नहीं होते हैं और ये स्वाद में भी मीठा होता है। इस तरह से चाकू की सहायता से हमने पूरा छिलका अलग कर लिया है और इसके पीसेस निकाल कर प्लेट में रख लिए हैं। इस तरह से पूरा गूदा हमने अलग कर लिया है और गुठली को अलग कर दिया है। कुछ पीसेस को हम छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस बना लेंगे। ये गार्निश करने के काम आएंगे रबड़ी में। और बड़े-बड़े पीसेस को हम ग्राइंडर में डालकर इसका पल्प बना लेंगे। ये बड़े साइज़ का आम है, अगर आपको ज़्यादा मात्रा में बनानी है तो आप दो आम का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये पिसी हुई चीनी है दो चम्मच, इसको हमने पहले से पीस कर रखा हुआ है, जो रबड़ी में इस्तेमाल होगी। कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं जिसमें बादाम किशमिश इस्तेमाल करेंगे। आपको और भी कुछ इस्तेमाल करना है रबड़ी में तो यूज़ कर सकते हैं। ये आधा चम्मच इलायची पाउडर है जो हमने पहले से पीस कर बना कर रखा हुआ है। अब जो बड़े पीसेस हैं मैंगो के, उसको हम ग्राइंडर में डालकर इसका पल्प तैयार कर लेंगे जो रबड़ी में इस्तेमाल होगा। ये मैंगो पल्प अब बनकर तैयार है। इसको एक बोल में निकाल लिया है। देखिए कितने बढ़िया मैंगो पल्प बना है। मैंगो पल्प को एक बोल में निकाल कर अलग रख लिया है। अब एक पैन लेंगे जिसको फ्लेम ऑन करके गर्म करने रखेंगे। यहाँ मैंने नॉन स्टिक पैन लिया है। नॉन स्टिक पैन में दूध चिपकता नहीं है। अगर आपके पास नॉर्मल कढ़ाई है तो उसमें भी ये बन जाएगा। नॉर्मल कढ़ाई में ध्यान देना होगा कि दूध तले में ना चिपके। अब एक चम्मच की सहायता से इसको चलाते जाएंगे। अगर आपकी कढ़ाई नॉर्मल है तो तले में चिपकने का रहता है दूध का, इसलिए इसको एक चम्मच से लेकर हिलाते रहना है। अब इसमें हमने आधा चम्मच इलायची पाउडर डाल दिया है जो एक अच्छा फ्लेवर देगा रबड़ी में। दो चम्मच पिसी हुई चीनी डाल दी है जो इसको मीठा करेगी। चीनी आप अपनी इच्छा के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। कम मीठा खाना है तो कम करेंगे, और अगर आम अगर ज़्यादा मीठा है तो इसकी मात्रा को कम किया जा सकता है। आम को टेस्ट करके चेक कर लेंगे पहले आम का टेस्ट कैसा है।
अगर आम ज़्यादा मीठा है तो शुगर की मात्रा कम की जा सकती है। अब फ्लेम ऑफ करके कढ़ाई को गैस से अलग कर लेंगे। इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे। ध्यान रहे गर्म दूध में आम का पल्प नहीं ऐड करना है, नहीं तो फटने का डर रहता है। अब ये दूध लगभग ठंडा हो गया है पाँच से दस मिनट में। अब इसमें हम चार से पाँच चम्मच मैंगो पल्प ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे एक चम्मच से हिलाकर। कितना बढ़िया रबड़ी का टेक्सचर आ गया है, देखिए मिक्स हो गया आम का पल्प। अब जो हमने बारीक काट कर आम के पीसेस रखे हुए हैं उनको भी ऐड करेंगे। एक से दो चम्मच मिक्स कर देना है, उसको भी अच्छे से हिलाएंगे। अब ये रबड़ी बिल्कुल बनकर तैयार है। अब इसको ठंडा करेंगे और सर्विंग बोल्स में निकालेंगे। ये हमने दो सर्विंग बोल्स लिए हैं, इसमें हमने तीन से चार चम्मच डाल दिए हैं। अब ये मैंगो रबड़ी को गार्निश करेंगे। कुछ ड्राई फ्रूट्स हमने पानी में भिगो कर रख दिए थे, जिसको लंबे लंबे स्लाइस काट लिए हैं बादाम के, छिलका निकाल कर उसको काट लेना है। तब इसमें हम कुछ कटे हुए छोटे पीसेस आम के ऐड करेंगे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और कटे हुए बादाम के टुकड़ों से इसको गार्निश करेंगे। अब ये रबड़ी खाने के लिए तैयार है। चिल्ड करके इसको सर्व करेंगे। तो चलें किचन की तरफ, मैंगो रबड़ी बनाने की तैयारी शुरू करें। बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आती है। कैसी लगी मेरी रबड़ी की रेसिपी? अगर अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स करके अपने सुझाव मुझे ज़रूर दीजिए। एक और नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए tanu veg kitchen। अगर मेरी किचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching. एक और नई रेसिपी देखने के लिए tanu veg kitchen।